हेलो एवरीवन, तो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे invertogram. Invertogram एक पीडियाट्रिक रेडियोग्राफिक प्रोसीजर होता है। invertogram को इन्वर्टोग्राफी भी कहते हैं। इन्वर्टोग्राफी को सबसे पहले बांगेनस्टीन एंड राइस ने 1930 में डिस्क्राइब किया था। invertogram में बच्चे को हैंगिंग पोजीशन में मीन्स बच्चे को उल्टा लटकाकर उसका एक्सरे करते हैं। तो आज इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे कि invertogram क्या है और invertogram procedure क्यों परफॉर्म करते हैं, कैसे परफॉर्म करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। What is the meaning of invertogram? Invertogram का क्या मतलब होता है? Invertogram मीन्स इन्वर्ट का मतलब होता है कि उल्टा करना और ग्राम का मतलब होता है रेडियोग्राफी। ग्राम मीन्स रेडियोग्राफी और इन्वर्ट का मतलब होता है कि उल्टा करना, मीन्स कि हैंगिंग पोजीशन में करना। तो इसमें पेशेंट को इन्वर्ट करके मीन्स उल्टा करके उसकी एक्सरे इमेजेस लेते हैं। उस प्रोसीजर को क्या बोलते हैं? Invertogram procedure कहते हैं।
invertogram procedure क्या होता है?
invertogram एक रेडियोग्राफिक प्रोसीजर है जिसमें पेडियाट्रिक एब्डोमेन को डिमॉन्स्ट्रेट करते हैं।
नेक्स्ट है कि एक्सरे invertogram क्यों परफॉर्म करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक पेडियाट्रिक रेडियोग्राफी प्रोसीजर है। इस प्रोसीजर को बेबी बर्थ के 24 आवर्स बाद परफॉर्म करते हैं। Invertogram एक एक्सरे इन्वेस्टिगेशन है जिसको परफॉर्म न्यू बॉर्न बेबी पर किया जाता है ताकि एनस या रेक्टल में कोई भी एबनॉर्मेलिटी हो उसको डिटेक्ट कर सके, जैसे कि एनल एट्रेसिया और imperforate anus. ये कंजेनाइटल डिफेक्ट होते हैं। कंजेनाइटल मीन्स होता है बर्थ से जिसको डिफेक्ट होता है, जिसमें एनस की ओपनिंग या तो मिसिंग होती है या फिर ब्लॉक। जैसा कि आप इस एक्सरे में देख सकते हो, इस पेशेंट को imperforate anus की प्रॉब्लम है।
होती है।
नेक्स्ट है invertogram पोजिशनिंग। इसमें सबसे पहले न्यू बॉर्न बेबी को अपसाइड डाउन करेंगे, that means उसको लोअर लिम्ब से पकड़ेंगे और आ, हमको ये ध्यान रखना है कि शोल्डर जॉइंट और हिप जॉइंट में कोई भी रोटेशन ना हो। नेक्स्ट, एक कॉइन या मेटल का पीस एनस पर रखेंगे और लेड मार्कर प्लेस करेंगे। उसके बाद इसमें हम शॉर्ट एक्सपोजर टेक्निक का यूज़ करेंगे ताकि इमेज ब्लर ना हो। इस प्रोसीजर में rare earth screen element like gadolinium oxysulphide, lanthanum oxybromide का यूज़ करना चाहिए। कैसेट में जो इंटेंसिफाइंग स्क्रीन का यूज़ करते हैं वो रेयर अर्थ एलिमेंट की बनी होती है, जैसे गैडोलिनियम ऑक्सीसल्फाइड।
रेयर अर्थ एलिमेंट का एटॉमिक नंबर हाई होता है। Due to its high atomic number इसकी डिटेक्शन एफिशिएंसी, एब्जॉर्प्शन एफिशिएंसी और कन्वर्जन एफिशिएंसी ज़्यादा अच्छी होती है। ज़्यादा कन्वर्जन एफिशिएंसी का मतलब एक्सरे फोटोन ज़्यादा लाइट फोटोन में कन्वर्ट होंगे, जिसकी वजह से हमें ज़्यादा एक्सपोजर फैक्टर्स यूज़ नहीं करना पड़ेगा, तो डेफिनेटली पेशेंट का रेडिएशन डोज कम हो जाएगा।
That's all about for today. Thank you.